चार सितंबर को निरियापक मुनिपुंगव श्री सुदा सागर जी महाराज के दर्शनार्थ गाजियाबाद से जैन समाज के प्रभुवद्जन श्री शुशील मूदी, श्री जम्बू प्रसाद जैन और श्री जवाहर जैन आगरा आए और आगरा आगमन पर उन्होंने जि जिन्वाणी चानल के कारेलये पर भ्रहमन किया. इस दौरान नगर के मोदी नगर निवासी श्री सुशील मोदी जी, कवी नगर समाझ की अध्यक्ष श्री जम्बू प्रसाद जैन जी, श्री जवाहर जहन जी को जिन्वानी चैनल के सीनियर वाइस प्रेसडेंट श्री सत् अफिस आगमन पर अतिथियों ने अपने अनुभवों के साथ आगरा आने के उद्देश को स्पष्ट किया गुरुजी के दर्शन करने की बहुत ही इच्छा थी समय नहीं मिल पारा था या कुछ भी कहिए इसके लिए आज दर्शन करके अपने को धन्य मानता हूं और आचारी सीष्ट गुरुजी से दर्शन करने आए हूं आशिरवाद लेना हूं कि भगवन मेरी आखरी पढ़ाव ह अगर मैं समाज के लिए छेत्व के लिए कुछ कर पाऊंगा तो धन्य समझुआ नहीं तो मैं इसी तरह से अपनी जीवन यापन करता हूं मैं अपनी यात्रा पूरी कर पाऊंगा भामना ही है कि कुछ तीर्थ हो लिए कर सकूंँ आज मेरे लिए जीवन में बहुत सभा का विषय है कि आगर आने का अपसवर प्रफ्ट हुआ और महरा स्री के दर्सन हुए जितने भी हमारे दिगंबर सादू हैं वो सब चल तीर्थ होते हैं तीर्थ दो प्रकार के होते हैं एक चल एक अचल तो जितने भी सादू हैं ये जब इनके दर्शन करते हैं ता अनेक जनम के पुन करम का हमारा उद्य होता है और अच्छी भावना बनती है इसी भावना से हम सब लोग आज दर्शन करने आए है श्रिस सुशील मोदी जी ने जिन्वानी चैनल के संबंध में अपने सद्भाव व्यक्त किये जिन्वानी में केवल दिगंबर संपदाय का ही अधिकार है दिगंबर संपदाय की कारिक्रम आप लोग करते हैं और कोई इसमें पब्लिसिटी नहीं है ये सबसे बड़ा एक हमलों के लिए दिगंबर समाज के लिए सबसे बड़ी उपलब्दी है जिन्वानी चैनल को चलते हुए या बढ़ते हुए देख करके अगरे स्थित जिन्वानी चैनल के मुख्य कारलय के आगमन पर सभी अतितियों का शौल पहना कर और उपहार भेट कर स्वागत सतकार किया गया जैन फोकस के लिए आगरा उत्तर प्रदेश उसेब्यग रिपोर्ट